नमस्कार साथियो एक बार फिर से आपका अमारे रादा कृष्ण गाटन में हर्दिक स्वागत है और आज हम एक आपको फिर से हार्वेस्टिंग की वीडियो दिखा रहे हैं आपने पपिते की तो चलिए आए वीडियो शुरु करते हैं सबसे पहले आप ये पपिते की ग्रो अंटल के करीबने इसके अंदर फल लगया हुआ है और आपको ये हार्वेस्टिंग करके दिखाता हूं हर्वेस्टिंग कर ली है और साथ में आप ये केड़े की विग्रोथ देख सकते हैं अगला वीडियो मैं केड़े को पर लाना जाता हूं कि केड़े को हमने किस प्रकार से अब इनको ये भी प्रूट के लिए क्या रह चुके हैं उसी दुना में इनका इंदर भी स्राउट आने वाड़ा है पहले आप इन पस्तों की अच्छी तरह ये साइज देख सकते हो कि कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है इनकी अब एक बार आमें इन में से फिर से इनको देखना पड़ेगा क न्यक्तिनय क्या क्या नि Mexico के आमें ज़ूरत है तो चलिए अब आम को हार्वेस्टिंग करके दिखाते हैं काटके दिखाते हैं हमारे परिज्थनेखों देखो साधियो हम यह अपनी पपिते की हर्वेस्टिंग करके ले आए हैं आप देख सकते हो एक एक पपिता आपको 20-30 किलो की बीच में है तो इस प्रकार हमारे पास यह 6-7-8 किलो यह पपिते हमारी हर्वेस्ट होंगी पिसली बार भी हमने 2-3 किलो पपिते की हर्वेस्टिंग की ती और अब आपके सामने है यह आपको काटके दिखाते हैं यह रैडड लेड़ी पपिता है यह पास? कि अंदर से यह कैसा निकलता है और देखो कितना स्मूथ कट रहा है जो पकणे वाला है बिल्कुल स्मूथ स्मूथ कटता है अब आपको मैं यह अच्छी तरह से यह काटके दिखाता हूं यह देखो अंदर से एक भी बीज आपको दिखाई देता है इसके अंदर यही एक रैड लेड़ी की खाशिर विशेष्टा होती है कि इसके इसके इंदर बीज नहीं होता अब आप इसको अराम से काट काटके दूसरा इसका गुदा देखो कितना मोटा है और छिलका देखो बिल्कुल बड़ी छिलका होता है और सबसे बड़ी बात कि यह छिलका कड़वा नहीं होता देखो बुलता कितना लाल है और इसकी खुस्बों से पता लग रहा है कितना जबर्दस्त है हफ्ते पहले हमने एक हर्वेस्टिंग आपको पहले दिखाई थी अब यह एक बार फिर से आपको दिखा रहे हैं अब एक दूसरा यह छोटा वारा है यह भी मापको काट के दिखाता हूं देखो पूरा रस से भरा हुआ है इसके अंदर भी आप देखो कोई बीज नहीं है यह रेड लेडी की पैचान होती कि इसके अंदर कोई बीज नहीं है और गुद्दा देख सकते हो कितना जबर्दस्त है और पूरा रस का भर्या हुआ है इसको भी हम काट काट के इसी तरह से सजा देंगे यह देखो यह कुछ ज़्यादा ही पक गया है क्योंकि छोटा था ने इसलिए सबसे ज़्यादा सबसे पहले यही पका यह देखो और यह जो पपीते हैं यह आपका यह कल तक त्यार हो जाएगा तो इनको हम इधर से रख देते हैं तो आप देख सकते हो कि यह देखो आपके सामने यह पपीता आपने यह काट लिया है और आप देखो कितना सुंदर लगया हुआ है देखने भी जितना सुंदर है, खाने में भी उतना ही टेस्ट ही आई है, और यह हम अपने कानाजी को भोग लगा के ही, सारे परिवार के साथ बैठ के खाएंगे, तो इसी तरह आप भी अपने घर में अच्छे से पपीते उगा सकते हो, और अच्छे से आप यह पपीतों का आप लगा सकते हो, तो देखो कितना शांदार है, बाजार में यह टेस्ट आपको नहीं नहीं मिलता है, तो अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगिए, तो साथियो इस वीडियो को जादा जादा लाइक कीजिए, सेर कीजिए, और आप भी इसी प्रकार फ्रूट प्रयावन को अच्छा बनाईए, इसी के साथ धन्यवाद, जैस्री कृष्ट